सरकार द्वारा corona के प्रकोप के दौरान तालाबंदी की घोषणा के बाद स्कूल और कॉलेज बंद थे। हालांकि निजी स्कूलों, कॉलेजों और अभिभावकों से ट्यूशन फीस के नाम पर माता-पिता से वसूली की गई बड़ी राशि की वापसी की मांग करने के लिए समुद्रपुर में माउंट कार्मेल कॉन्वेंट स्कूल गए। इस बीच अभिभावकों ने निवेदन में ली गई फीस वापस करने की मांग की। जब छात्र पूरे वर्ष घर पर ऑनलाइन अध्ययन कर रहे थे, नर्सरी के बच्चे तो ऑनलाइन भी नहीं कर पाए, फिर भी उनकी पूरी फीस वसूली। उन्होंने पुस्तकालय, खेल और अन्य शुल्क वसूले गए। पालकों ने माउंट कॉन्वेंट में मोर्चा ले जाके फीस वापस करने की मांग। वहां से मोर्चा पंचायत समिति शिक्षा विभाग में ले जाया गया और शिक्षा विभाग को सूचित भी किया गया कि उचित कार्रवाई की जाए। वहां से मोर्चे को तहसील कार्यालय ले जाया गया। इस वक्त नायब तहसीलदार महेंद्र सूर्यवंशी को निवेदन देके जिला अधिकारी व जिला शिक्षण अधिकारी इनको भेजने को कहा। इस निवेदन की प्रतिक्रिया शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़, शिक्षा राज्य मंत्री बच्चू कड़ू और शिक्षा अधिकारी वर्धा को भेजी गई। इस समय जाम ग्राम पंचायत के सरपंच सचिन गावंडे, समुद्रपुर के समाज सेवक अशोक डगवार, किशोर आस्कर, विक्रांत वानकर, प्रवीण तेलतुमड़े, विनोद डगवार, राम काले, अमोल सायंकार, किशोर ठाकरे, सचिन साबे, उमाकांत अड़किने, वैशाली झाड़े, भारती जुगलात सहित सैकड़ों अभिभावक उपस्थित थे। समुद्रपुर से प्रमोद वैद की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur.